हाय जानीज, मुझे यकीन है कि आप लोग फिर मुझसे गिला करेंगे कि बेगम साहिबा ने टरखा दिया, अपनी सुरीली आवाज़ में कोई गाना ही नहीं सुनाया। क्या करूं, तबीयत अब तक नासाज है, निगोड़ी नज़र ऐसी चढ़ी ऐसी चढ़ी कि उतरने का नाम ही नहीं लेती। हाँ, पर जानीज, you know, लोग कहते हैं कि जब से खर साहब मेरे पास से होकर गए हैं काफ़ी एक्टिव हो गए हैं। वो कहते हैं कि मैंने सोए हुए शेर को जगा दिया। आप लोग तो जानते हैं कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। I mean, we only just had a chat. I guess I'm just naturally good at getting them up. सियासतदानों ने फ़ोन कर करके कर करके मुझे तंग कर दिया है। बार बार फ़ोन करके वही सवाल होता है कि नाजी मुझे कब बुला रही हो, नाजी मैं तुम्हारा मेहमान कब बन सकता हूँ, नाजी मैं हमारी मेज़बान कब बनोगी। हाय, please try and understand. I mean, after all, how many men can I handle at one time? वैसे हमारे सियासतदान बहुत एक्टिव हो गए हैं भाई। 2007 जो आने वाला है, इलेक्शन के वादे का साल, नज़रिया ज़रूरत पूरे होने का साल। मैंने तो सुना है कि कुछ साहिबान ने शेरवानियों के नाप भी देने शुरू कर दिए हैं और कुछ ख़वातीन ने बड़ी बड़ी चादरें सिलवानी शुरू कर दिए हैं इलेक्शन रैलियों के लिए। मैंने तो यहाँ तक सुना है कि कुछ सियासतदानों ने शाहीन बच्चों की तरह सर पर बार और पर भी उगा लिए हैं। मेरी सहेली ज़ैनब ने रोते हुए फ़ोन किया। हाय अल्लाह, मैं तो दहल ही गई। ज़ैनी रोही ऐसे रही थी, रोती जाती थी, सिसकियाँ लेती जाती थी, रोती जाती थी, सिसकियाँ लेती जाती थी। I was so concerned. मैंने कहा ज़ैनी प्लीज़ बताओ आखिर मामला क्या है, क्या मिस्टर बंदूक वाला को दिल का दौरा तो नहीं पड़ गया? कहने लगी हाय हाय नाजी, ये कौन से रोने वाली बात है। मैंने कहा तो कहीं उनका किसी और के साथ अफेयर तो नहीं चल रहा? कहने लगी ये भी कोई नई बात नहीं, इस पर मैं क्यों रोने लगूंगी। तो मैंने कहा जान फिर बताओ आखिर माजरा क्या है, ऐसे क्यों रोए जा रही हो? कहने लगी नाजी मेरा पूरा परिवार मुझसे छिन गया, हाय स्टार प्लस बंद हो गया, अब मैं क्या करूंगी। वो तो ऐसे रोए जा रही थी जैसे उसकी पूरी की पूरी जिंदगी ही उजड़ गई हो। मैंने उसको प्यार से समझाया, मैंने कहा जान बिछड़े फिर मिल जाएंगे, रोना बंद करो, उम्मीद ना छोड़ो। हाय बहुत समझाया, रोना बंद नहीं करती थी। खैर अल्लाह अल्लाह करके फ़ोन रखा। दो दिन बाद फ़ोन आया तो बहुत खुश थी। कहने लगी नाजी तुम ठीक कहती थी, बिछड़े मिल गए। मैंने उसको कहा ज़ैनी ये तो अच्छा हुआ, लेकिन पाकिस्तानी सकाफ़ती इकदार का भी कुछ ख्याल रखना चाहिए। ये जो सकाफ़ती यलगार हमारे ऊपर बोल रही है ये अच्छी तो नहीं, हमें अपनी तहज़ीब, अपने तमद्दुन, अपने मज़हब का भी ख्याल रखना चाहिए। कहने लगी मेरा बिछड़ा हुआ परिवार मुझसे हमारे एक पाकिस्तानी चैनल ने मिलवाया है। हाय वही सारे स्टार प्लस की फील, वही ड्रामे, वही एक्टर्स, वही किस्म की लुक, सब कुछ मेरे लिए सजा दी है मेरे पाकिस्तानी चैनल ने। मैंने कहा सच कहती हो, वो जिए हज़ारों साल जिए।
ज़ैनब की बातों में मैं अपने मेहमान को तो भूल ही गई। मैंने अपने यहाँ आज एक लाहौरी मुंडे को बुलाया हुआ है। <laughs> तालीम, एक्सपोजर, पॉलिटिकल ग्रूमिंग और वजारतें उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकी। वो आज भी बिल्कुल वैसा ही है जैसा बचपन में था, खिलंडरा, शरीर और बेबाक। आप लोग समझ ही गए होंगे। आओ आओ, तशरीफ लाओ, Jehangir Bader. कैसे हो?
अल्लाह का शुक्र है पाक
अच्छा, मुझे ये बताओ कि तुम बुरा तो नहीं मनाओगे अगर मैं तुम्हें जंगू पुकारूं?
आपका दोस्त दिल चाहे, आप ने मुझे इनविटेशन दी है, that you are right.
हम्म,
जैसे भी मेरे साथ सलूक किया जाए,
That's so sweet of you.
मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए,
<laughs> नहीं नहीं, यकीन रखो छोड़ दिया जाएगा यहाँ पर।
चलें ये
दिल तो बहुत चाहता था कि तुम्हें जेबी कहकर पुकारूं, लेकिन फिर वो मशरूब मगरिब का भी नाम है ना जेबी, तो लोग पता नहीं क्या क्या सोच लें। लेकिन तुम मुझे बेगम साहिबा ही बोलोगे, कोई लिबर्टीज लेने की कोशिश ना करना मेरे साथ। हाँ
चलें, जो आपको अच्छा लगे वो क्या दूंगा मैं, आपको नाराज़ तो नहीं करना।
हाँ,
ये मैं आपके लिए किताब लाया हूँ, can I present you?
please please, thank you so much.
ये मैं किताब है, ये किताब है और उसका उर्दू तर्जमा है ये साथ।
Hi, thank you so much Jangu, this is so nice. How to be a leader, how interesting. अच्छा सच बताओ, क्या तुम्हारी किताब पढ़ने से मैं भी लीडर बन जाऊंगी?
आप वैसे लीडर है अपने शोबे की।
Hey, that, that's so sweet. That really is so sweet. अच्छा मुझे बताओ, पीपल्स पार्टी ने क्या खिदमत की लोगों की, अवाम की?
Thank you.
आपको दो मौके मिले हुकूमत करने के।
Pakistan पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ी खिदमत की है, मौका कौम और मुल्क की बहुत खिदमत की है। ये कम बात है कि इतने सालों में जो रूलिंग क्लासेस है यहाँ की, उनके बेपनाह तशद्दुद के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है इस मुल्क में जमहूरियत, शहरी आज़ादियों और इंसाफ के लिए जद्दोजहद कर रही है इतने सालों से। इक़्तिदार तो किसी वक्त भी मिल सकता है, इक़्तिदार तो जिस वक्त कंप्रोमाइज़ किया जाए उस वक्त मिल जाता है।
You've been involved with the party for many many years. तुमने पार्टी पार्टी ने अवाम की खिदमत की, तुमने पार्टी की खिदमत की इतने सारे सालों।
जी नहीं, मैंने भी अवाम की खिदमत की, साथ पार्टी की भी की, अवाम की भी की, बट अवाम की खिदमत की थ्रू पार्टी।
हम्म
अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं बनी थी जब मैंने बतौर स्टूडेंट लीडर शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के साथ जो है अपनी सियासत का आगाज़ किया, तब से मैं पार्टी में हूँ और आज तक हूँ और इंशाअल्लाह रहूँगा।
पिंकी वापस कब आ रही है? Please, I I want to know.
मोहतरमा पाकिस्तान आ जाएंगे इलेक्शन से पहले, अभी 27 नवंबर 2006 को लंदन में जो मीटिंग हुई थी उसकी सदारत मोहतरमा ने ख़ुद फरमाई थी और उस पर यही फैसला लिया गया कि मोहतरमा अगले इंतखाबात से पहले पाकिस्तान में आएंगी।
अभी फ़ौरन क्यों नहीं आ सकती? I mean what's stopping her?
अगर कोई अर्जेंट नीड हुई पहले बुलाने की तो पहले भी उनसे रिक्वेस्ट की जा सकती है, लेकिन फिल वक्त जो है मेरे ख्याल में we should go with the preparation.
अच्छा, हमारे बड़े लीडर्स को रिमोट कंट्रोल्स बड़े पसंद हैं। अब तुम पूछोगे क्यों? मैं बताती हूँ। देखो, आ, मैं तो रिमोट से टीवी ऑन करती हूँ, डीवीडी प्लेयर चला लेती हूँ, लेकिन हमारे लीडर तो दूर बैठे रिमोट कंट्रोल से सियासत चला रहे हैं, अपनी पार्टी चला रहे हैं। बड़े पावरफुल रिमोट है उनके पास।
ये बात नहीं है जो आप यहाँ तो शुरू से ही वो बाहर बैठे हुए रिमोट कंट्रोल के ज़रिए चला रहे होते हैं, तो फिर आप कह सकते हैं दुनिया की तारीख में जो लीडरशिप है उस पर लीडर मुल्क से बाहर भी गए हैं। There are certain and several political leaders जो at the time of crisis यहाँ जलावतन हुए या मुल्क से बाहर गए और उन्होंने हिजरत की वहाँ पर, लेकिन बैठकर उन्होंने अपने मुल्क के अवामुन्नास को, अपने हमायतियों को वहाँ पे मोबिलाइज़ किया and then they came back at the proper time. Pakistan People's Party की चेयरपर्सन जो है, she is an international leader. वो वहाँ से बैठकर हमें गाइडलाइन मुहैया कर रही हैं, डायरेक्शन दे रही हैं। We are in touch with the affairs of the party and she is in touch with the affairs of the party here, और उससे we go in compatibility of thought, हम कंसेंसस के ज़रिए आगे बढ़ रहे हैं और अल्लाह के फजल करम से नहायत कामयाबी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने इस इर्तिकाई अमल से गुजर रही है।
Yeah, I totally agree with you. She is no doubt, she is an international leader. But tell me, are you in touch with her on regular basis?
जी, मैं अभी पिछले दिनों गया हुआ था लंदन में, मैंने आपसे बताया जो मीटिंग जिसमें ये फैसला लिया गया है ना कि वो नेक्स्ट इलेक्शन से पहले पाकिस्तान में होंगी। I was sitting in that meeting.
अच्छा सुनो, एक बात बहुत प्राइवेट पर्सनल बात पूछनी थी मुझे। I mean आजकल सख्त रूमर्स फैले हुए हैं कि आसिफ और बेनज़ीर की बन नहीं रही आपस में।
जी, लोगों की इंशाल्लाह ख्वाहिशात जो है ना उन्हीं पूरी होंगी, आप फिक्र ना करें।
आसिफ और बेनज़ीर के आपस में
There is nothing like this.
Is she happy?
Why not? She is not, why she is not happy?
बहुत संजीदा गुफ्तगू हो गई Jehangir.
हाँ,
My Jangu, let's change the topic. मैं उस जंगू को जानना चाहती हूँ जो यूनिवर्सिटी के दिनों में पुरजोश तालिब इल्म था, जो बाहर निकल के नारे भी लगाता था, पुलिस की डंडे भी खा लेता था, और उसके दिल में बहुत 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 एक न्यूक्लियर एनर्जी थी जो फटने के लिए हर वक्त तैयार रहती थी। उस जंगू से मिलवाओ मुझको।
उसको वापस बैक,
हाँ, back to the future,
back to future.
बताओ मुझे।
देखें, अभी भी जो है अल्लाह ताला के फजल करम से जोश और जज्बा जो है इसमें कोई कभी वाक़या हुई नहीं है ना डिवोशन में, but with the changing and ageing factor of course there is some seriousness. वो सीरियसनेस सब में आती है।
आप में भी आई है, मुझ में भी आई है, सब में आती है।
हम्म। हम्म।
This is the you know the maturity you know what which one feels.
hmm. हम्म।
तो जो तालिब इल्मी का टाइम और ऑब्जेक्टिव कंडीशन है, it was different.
Hmm.
It was my emerging as a student leader.
hmm. हम्म।
तो उसमें नेचुरली एक्टिविटीज़, और जब एक ब्रॉटअप का टाइम हो ना, तो उस वक्त ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती है।
हम्म।
उस वक्त one has to go through the process of his making.
कौन सी गेम्स खेलनी आती हैं आपको?
मैं बॉक्सिंग।
बॉक्सिंग?
जी।
हाय कम ऑन, जंगू डरा रहे हो मुझको ऐसे ऐसे खेलों के नाम लेकर।
ये तो शुरू की बात है ना, जिस टाइम मैं तो उस टाइम की बात कर रहा हूँ जिस वक्त आपने कहा कि उस पीरियड की बात कर रहा हूँ।
हम्म hmm.
I am back to the future.
अच्छा, उस वक्त की कौन सी ऐसी बातें हैं, कौन सी ऐसी यादें हैं जिनको बहुत मिस करते हो क्या?
उस वक्त की कई बातें हैं। उस वक्त time period was so busy in studies and in political activities, in debating, in sports, in all fields.
hmm hmm. hi जान, इतने अच्छे अच्छे काम मुझे गिनवा दिए तुमने, स्पोर्ट्स गिनवा दिए, डिबेटिंग गिनवा दी, स्टडीज गिनवा दी, सियासत गिनवा दी, क्या और कुछ करने का वक्त नहीं मिला कभी?
जी और से क्या मुराद है बेगम साहब आपकी?
कम ऑन जान, I mean I am sure इतने सारे जज्बे, इतनी सारी एनर्जी के साथ you must have had a romantic streak in you. Romance कभी नहीं किया कभी? हाँ?
रोमांस के लिए टाइम ही नहीं मिला कभी। I was so busy every time.
hi हाय मेरी जान, मुझे समझ नहीं आता कि जितने सियासतदान होते हैं ये रोमांस की बात को गोल क्यों कर देते हैं।
हाँ, बहुत गोल, मैंने गोल नहीं कर रहा हूँ, मैं तो आपको फैक्ट बता रहा हूँ।
फिर क्या कर रहे हो? कभी प्यार नहीं किया?
हाँ नहीं, प्यार किया नहीं है,
आज तक नहीं किया?
नहीं, मैं टाइम ही नहीं मिला, मैंने आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि वक्त नहीं मिला।
हाय, तो पहले आ जाते मेरे पास।
चले अल्लाह आपकी ज़िंदगी रखे, पाक परवरदिगार, कोई ऐसी बात नहीं।
हाँ, अब आओगे ना मेरे पास?
नहीं, आप मैं आ, आ तो गया हूँ, लेकिन देखिए आपको एक बात बताएं, ये जो हम जो पॉलिटिक्स है ना, ये जो इसके फाउंडिंग फादर्स हैं ना,
हम्म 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 हम्म
ग्रीक लाइक अरिस्टोटल, प्लाटो, अरिस्टोटल,
हम्म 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 हम्म
तो सोक्रेटिस, ये उन्होंने ये जो लिखा है ना, उसमें ये इस पे ये जो साइंस, इस पे जो पॉलिटिक्स है ना, it's master of all sciences, mother of all science.
हम्म hmm. तो that's what I am saying.
तो इसीलिए मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि some time you have when you have to enter for an overall scenario in some field,
हाँ। हम्म
जैसे कोई कम्बैट में आप दाखिल हो, किसी मुकाबलाबाजी में, then you have to sacrifice many many things, you know.
हम्म हम्म। But don't you think it's a matter of perception? आप सियासत को जंग समझ कर कर लें, आप सियासत को इश्क समझ कर कर लें। मुझे तो ये लगता है कि सियासत का का भी शुरू कहीं किसी प्यार के जज्बे से ही हुई होगी।
सियासत भी, ये सियासत भी इश्क ही है ना, अगर सही सियासत की जाए ना तो it's like a romance.
हम्म Hmm.
हम्म।
सियासत बज़ात ख़ुद एक रोमांस है, but this is how you do it.
हम्म। हम्म।
अगर तो आप लोगों को धोखा देते हैं, then this is not romance. I learned it from Shaheed Zulfikar Ali Bhutto, who called politics as a romance, who did politics as a romance.
हाँ। hi. But you know, ZAB was such a romantic at heart, and I loved him for it.
Very, uh, yeah, very much.
I loved him for it. He was such a romantic.
Yeah.
ये नहीं सीखा तुमने ZAB से?
जी,
उनका पैशन, उनका वो वाला पैशन नहीं सीखा?
उनका पैशन भी अवाम के साथ ही सर ज़्यादा, हाँ, यही अवाम के साथ।
हम्म। अच्छा, शादी कर ली?
शादी कर ली।
आ, प्यार से शादी की कि मजबूरी से शादी की?
नहीं, मैं मेरे जहाँ वालदैन ने कहा मैंने शादी कर ली।
आज कितना अरसा हो गया शादी को?
More than 26 years.
माशाल्लाह। And are you happy?
I am very happy.
मैंने सुना है कि सियासत में ज़्यादातर शादियाँ अरेंज्ड ही होती हैं। And you know what marriages I am talking about, party to person, person to party. शादियाँ टूटती हैं, शादियाँ नए रिश्ते जुड़ जाते हैं। Who calls the shots in politics?
ये ये यहाँ की हमारे मुल्क की पॉलिटिक्स में ऐसा है,
बट मैं यही जानना चाहती हूँ कि हमारे मुल्क में सियासत कितनी आज़ाद है।
सियासत आज़ाद तो है ही नहीं यहाँ पे।
हम्म।
यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टियों को बड़ी तगो दो करना पड़ रही है सियासत को आज़ाद रखने में, अपनी मर्ज़ी से पा, पार्टीज़ को आगे बढ़ाने में।
हम्म।
We are facing many many difficulties.
हम्म। हम्म।
और मेरे ख्याल में अकेली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जो इतनी मेहनत से इतने सालों में जो है आगे बढ़ी है एक आज़ादाना तरीके से।
हम्म। हम्म। मुझे बताओ कि हमारे मुल्क में ज़्यादा करप्ट कौन है और वो किसकी करप्शन है जिसकी वजह से हमारे मुल्क का आज ये हाल है?
हमारे मुल्क में overall we are victim of disorders.
हम्म।
हमारे जो मुल्क का निज़ाम है ना, ये क्राइसिस का शिकार है।
हम्म।
इसमें इंस्टीट्यूशनल इंस्टीट्यूशन आज़ादाना तरीके के साथ काम नहीं कर रहे।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे ना इंस्टीट्यूशन को काम करने दिया जा रहा है, ना वो कर रहे हैं।
हम्म।
हर एक इंस्टीट्यूशन दूसरे इंस्टीट्यूशन को अपने अगराज़ मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाह रहा है, जिससे जो इंस्टीट्यूशनल सॉवरेनिटी है वो that is jeopardized. This is task of the people कि वो देखें जिनका मुल्क है, अवामुन्नास जो अक्सरियत में है।
हम्म। But John, somebody has to educate the people.
नहीं, Education जो है ना ऐसे पब्लिकली किसी को सेंश्योर करके नहीं आ सकती, किसी पे इल्ज़ाम तराशी से या बदनामी से नहीं आ सकती।
हम्म। हम्म। आपकी लीडर पे तो बड़े इल्ज़ाम लगे, पूरी स्टेट मशीनरी को यूज़ किया गया।
हमारी लीडर पे लगे जी, मैंने इसीलिए कहा कि we are victim of, we have been victimized.
हम्म।
हम उनका टारगेट है विक्टिमाइजेशन का। हमें एक ख़ास अंदाज और ख़ास एंगल से ख़त्म करने के लिए सारी काविशें जो है ना की गई। इतनी सारी चीज़ें जो है अखबारात में या दूसरी जगह जो है दी जाती रही, मीडिया को हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा।
हम्म।
लेकिन आप end the end of the day आप देखेंगे सच्चाई ही की फतह होती है। You will see that facts can not be denied. Facts को झुटलाया नहीं जा सकता। यहाँ पर भी यही होगा। We are still in the process of struggle. अभी तक हम स्ट्रगल के जो प्रोसेस में से गुजरे हैं, जब इसका हतमी नतीजा सामने आएगा तो फिर आपको पता चल जाएगा कि इस पे कौन कहाँ खड़ा है। मैंने अपनी सफाई पार्टी की देने की कोशिश की है। बाकी जो है ये ज़िम्मेदारी उन पर है कि अगर अवाम नास की तरफ से आपकी जानिब से ऐसे खदशात का इजहार किया जाए, वो भी अपनी अपनी सफाई दें यहाँ पर अवाम नास के सामने, मीडिया पर आ जाएं। तो इसलिए I am not specific.
Okay,
Generally you are right, generally speaking you are right, there is lot of corruption in the society, but I am not specific.
I don't want to sound boastful, but I am always right.
Yes, king can do no wrong.
मुझे बताओ कि सियासत पे इतनी अहम गुफ्तगू चल रही है, you been a minister on many occasions, आपके पास पेट्रोलियम की मिनिस्ट्री भी रह चुकी है, इसके अलावा कौन कौन सी मिनिस्ट्रीज?
मैं रहा हूँ जी, हाउसिंग का भी रहा हूँ, पेट्रोलियम का भी रहा हूँ, मैं यहाँ पे पॉलिटिकल अफेयर्स का भी मिनिस्टर रहा हूँ, और मुझे जो है ये हज औकाफ का मिनिस्टर बनने का भी मौका मिला।
तुम्हारी बातें सुन के मुझे लाहौर से फिर प्यार हो गया।
अच्छा,
लाहौरियों में जो बात है ना वो और किसी में नहीं, वाकई सच कहते हैं, लाहौर लाहौर है, वो लस्सियाँ, वो कुलचे, वो
लाहौर ही लाहौर। हाँ वो पाए भी आपके
हाय सिरी पाए खिलाने आप नेक्स्ट टाइम मैं आऊँगी लाहौर तो।
जी आप वेलकम जी, ऑलवेज।
अच्छा, कब बुला रहे हैं फिर?
जब मर्जी आए।
अच्छा चलो, coming back to have you met Pervez Musharraf से मुलाकात का मौका मिला?
जी नहीं, मैं उनसे ज़िंदगी में मेरी एक दफ़ा मुलाकात हुई है, जब उनके वालिद की डेथ हुई है ना, तो पार्टी का जो डेलीगेशन वहाँ पे कंडोलेंस के लिए गया, I was leading the delegation as secretary general of the party.
जी okay
तो वहाँ पर मैं उनके घर जाके मैंने उनसे अफसोस किया, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जानिब से, पार्टी की जानिब से, खुद अपनी जानिब से, बस that was the only.
अच्छा, एज पार्टी सेक्रेटरी जनरल मैंने आपकी एक स्टेटमेंट पढ़ी, इंटरव्यू देखा बल्कि, जिसमें आपने कहा कि चूँकि पॉलिटिक्स एक ऐसा गेम है कि इसके अंदर कल के दोस्त आज के भुने गोश्त, आज के भुने गोश्त कल के फिर से दोस्त, सब चलता रहता है सिलसिला आने जाने का। पेट्रियट्स वाले छोड़कर गए और आप लोगों ने कहा कि किसी तौर उन लोगों को वापस पार्टी फोल्ड्स में एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, इसकी क्या वजह है?
डिसलॉयल्टी हुई है, पार्टी के साथ गद्दारी हुई है कि पार्टी इतनी बड़ी पार्टी ने इनको पाला पोसा, पार्टी ने इनको अपनी ताकत दी, अवामुन्नास ने इन पर भरोसा किया पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार होने की हैसियत से। जब ये इलेक्ट हुए तो इन्होंने जाके सौदेबाजी कर दी और चले गए। तो आप बताएं कि अगर इनको वापस लिया जाए तो क्या पार्टी के कारकुन मायूस ना होंगे?
यार मुझे लग रहा है कि मैं जिस तरह किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बैठी हूँ। Are you ever, you are the Secretary General Pakistan People's Party, but are you ever not that? Are you ever just Jehangir Badar?
I am a political machine.
Hmm.
मैंने सारी ज़िंदगी पॉलिटिक्स में गुजरी है।
Hmm.
पॉलिटिक्स में मैंने काफ़ी जो है तशद्दुद इस्तेमाल मेरे ऊपर हुआ है, काफ़ी ज़्यादतें हुई हैं मेरे साथ, मेरी फैमिली के साथ, मेरे दोस्तों के साथ।
Hmm. Hmm.
तो मैं जो पॉलिटिक्स करता हूँ, मैं प्योर पॉलिटिक्स करता हूँ।
फिल्में देखने का शौक है, टेलीविज़न देखने का शौक है?
कभी कभार टेलीविज़न पे कम बैठा जाता है, लेकिन जब मौका मिले घर में, अभी ईद के दो चार दिन मैं घर में था, वहाँ पे मैं टीवी देखा।
हम्म। और सिनेमा हॉल, सिनेमा हॉल जाने का इत्तेफाक होता है कभी?
सिनेमा हॉल तो मुझे गए हुए मुद्दत ही हुई है। मैं इन 1972 जब मैं अर्ज़ करता हूँ, आप मेरी बात सुन लें।
हाय, हाँ,
1972 में जब शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की गवर्नमेंट आई है, मैं उस वक्त स्टूडेंट था, तो उन्होंने मुझे फिल्म सेंसर बोर्ड का मेंबर बनाया था। उन दिनों मैंने बेतहाशा फिल्में सेंसर भी की और फिल्में देखी भी, काफ़ी शौक़ था। लेकिन ये शौक़ फिर ग्रेजुअली जो है कम हो गया। और 77 में जब जनरल ज़ियाउल हक ने पार्टी की हुकूमत का तख्ता उल्टा है, उससे बाद मैं शायद कोई एक आध बार सिनेमा में गया हूँ, मुझे नहीं याद।
But then you must come with me to the cinema. मेरे साथ जाओगे ना?
ठीक है, चले गए। बच्चे भी कहते हैं जाना सिनेमा, इकट्ठे चलेंगे सब।
अ, बच्चों के लिए किसी और दिन अ, रख लेंगे।
इकट्ठे ही चले चलेंगे, कोई मसला नहीं है।
हाँ,
मेरे बच्चे बहुत अच्छे हैं, मेरी बेगम बहुत अच्छी है, आप उनसे मिलेंगी खुश होंगी आप।
अच्छा, हाँ, यकीनन बहुत अच्छे होंगे।
She is a very good lady.
I am sure she must be, and I have a very good lady with me right now also. हाँ, मेरी मैं बिल्कुल मेरी तो बच्चियों की तरह है, लेकिन अब माशाल्लाह बड़ी हो गई है।
अच्छा अच्छा चले, अच्छा अच्छा।
अ, अ, नानी का रोल भी कर सकती है, अ, दादी का रोल भी कर सकती है, लेकिन she chooses to be behind the camera and she is doing a wonderful wonderful job. नाम सुनोगे तो यकीनन बहुत खुशी होगी, uh, क्योंकि she is one of those very few performers, actors जो हमारे मुल्क में जिसे सब लोग बहुत प्यार करते हैं। I am talking about none other than Marina Khan. She is right here. Marina, step right in.
मरीना, मैं तुमसे बहुत नाराज़ हूँ।
क्यों?
इतने अरसे बाद आई मेरे पास, तुमसे तो अब इश्तेहारों में मुलाकात होती है। हाँ
क्या करें, इश्तेहार में वो पैसे ज़्यादा मिलते हैं।
हाँ, मुझे बताओ कि पहले तारीख की बात की तारीखें भी अच्छी गुजरती है कि नहीं?
<laughs> बहुत अच्छी गुजरती है, उनके लिए पता नहीं, मेरे लिए तो अच्छी गुजरती है।
हम्म।
अच्छा, first you have to tell me where do you get your lovely saris from?
Hi John, that's a secret.
Oh, oh, really?
Can't say on national TV. <laughs> But you have to come and spend more time with me, na?
I, I must, I must.
हाँ, then I'll, and you can take any one of my sarees you like. तुम्हें तो पता है मेरा कितना।
I, I, if I could only fit into them.
<laughs> Of course you can, Jaan.
<laughs> Those were the days.
No, Jaan, Atkins वगैरह जिंदाबाद।
<laughs> हाय अल्लाह, कौन करे?
मेरे साथ कर लिया करना ना रोज एक्सरसाइज।
अच्छा, रोज?
You know I am very particular. आप एक्सरसाइज करते हैं?
I,
नहीं जी, मेरी वैसी एक्टिविटी काफ़ी है।
Do you work out?
I used to and I tried to. I'm, I'm dancing these days actually.
Hi, how nice.
I'm learning classical, uh, at, uh, Napa and I'm thoroughly enjoying it.
अच्छा।
I'm not very good at it, but I'm thoroughly enjoying it.
hmm.
Always wanted to.
Hmm.
Um, and it's a, it's a different, it's, it's a different life actually.
Hmm.
It's, you know, the history of the dance, uh, the, you know, the, there's so much more to it than just the dance itself.
Hmm. hmm. Hmm.
And of course the dance is so <laughs> difficult.
And therapeutic. मैंने भी रखे थे उस्ताद जी, लेकिन वो उस्ताद जी आते सिखाते कम थे, मिलाते ज़्यादा थे।
But, huh?
बार बार फ़ोन किसी को मिला के बात करवाएं, बार बार फ़ोन किसी को मिलवा के बात करवाएं। मैंने कहा उस्ताद जी मेरे पीछे तो पहले ही आधी दुनिया पड़ी है, <laughs> कभी तो आज़ादी से छोड़ दिया करें।
नहीं, हमारे नहीं, Sadia is very, very particular about switching off mobiles.
How difficult, how difficult is it for a woman? तुम एक औरत हो एंड माशाल्लाह you very very well accomplished. तुमने अपनी शर्तों से अपनी ज़िंदगी जी।
हाँ.
Marina Khan always did what, what Marina Khan wanted to do and still trying to.
I'm still trying to.
How difficult was it really?
Not really, actually.
Hmm.
Not really. I think the most, most difficult part was, um, uh, thinking that I might, um, uh, have a disconnection with my parents when I was getting married.
Hmm.
But otherwise, you know, it's not as difficult as people make it out to be. I think, um, आपको अपनी जगह बनानी है, आपको अपनी रिस्पेक्ट एक बनानी पड़ती है.
Hmm. Hmm. Hmm.
And उसके बाद it's quite free flowing. Um, I think I have lost out on a lot of opportunities because of the way I am, but I have not missed them.
Hmm. What, uh, are the things that stimulate you, Marina, uh, intellectually, emotionally?
<laughs>
What are the things that you feel passionately about? Things that touch you, things that are that you hold close to, to, you, to your heart?
Well, I, I love animals.
Everybody knows that. Everybody who knows you knows that Marina Khan is crazy about animals and your fascination with, with, with animals.
Yes. No, Marina Khan is crazy <laughs> about animals.
Uh, तुम्हारे घर मैंने बिल्लियाँ भी देखी, तुम्हारे घर मैंने कुत्ते भी देखे, लेकिन मरीना कभी, uh, थोड़े से बड़े जानवरों में कभी इंटरेस्ट डेवलप नहीं हुआ, like monkeys and men maybe?
जी। अच्छा, मैं समझी इंसान।
I was going to say.
<laughs> हाँ, yeah, monkeys and men.
हाँ.
Monkeys, yes. Uh, नहीं, इंसान बहुत हैं.
Hmm.
They're all around you. I mean, you have to deal with those animals, <laughs> you know, on a very different level.
Hmm. Hmm. Hmm.
नहीं, उनमें कोई इंटरेस्ट पैदा नहीं हुआ. Monkeys, yes.
Hmm.
Monkeys, yes. And I consider them more intelligent than human beings, by the way.
Uh, that's men, darling.
<laughs> Okay, ठीक है. <laughs> We'll leave it to that.
uh, Jangu, आपको कौन से जानवर पसंद हैं?
मैं मैं जानवरों से नहीं मैं आई मैं मैंने कोई पेट नहीं रखा हुआ।
जी? कभी भी नहीं?
नहीं, कभी नहीं।
वैसे जानवर भी पसंद नहीं?
जानवर ये भी अल्लाह ताला ने इनको बनाया है।
हम्म।
We love animals.
हम्म।
हम इनको जैसे हमारे अंदर जान है उनके भी अंदर है, लेकिन कोई जो है ना पाला पोसा नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। चंदी आई बैठी थी, चंदी को घोड़े बड़े पसंद हैं।
नहीं, कभी राइडिंग मैं करता रहा हूँ इब्तिदाई सालों में, लेकिन नहीं रखा नहीं कभी।
हम्म। हम्म। कभी नहीं रखा?
नहीं।
हाय, रखना चाहिए।
अच्छा चले, हाँ यस, वफादार सारे ही अच्छे होते हैं,
अच्छे फ्रेंड्स होते हैं, वफादार होते हैं, साथ निभाते हैं। हम्म, हम्म,
हाँ.
इंसान हो या एनिमल, जो
हम्म।
लेकिन
वफादार ना हो वो अच्छे नहीं होते।
You're a girl from who comes from um, an, a, a background of armed forces. कभी सोचा था बचपन में कि शो बिजनेस में आ जाओगी?
yeah. नहीं, I never thought of it. I mean, this was just purely by chance and Shahzad Khalil.
Jangu, Marina आई बैठी है, आपने मरीना के ड्रामे देखे टीवी पे?
मैं बहुत कम ड्रामे देखता हूँ, मैंने अर्ज़ किया पहले आपसे।
हम्म। हाय, तुम सब कुछ ही कम कम देखते हो। मरीना के ड्रामे तो इंडिया में इतने मकबूल हैं।
ये बड़े मेरे बच्चे बताते हैं कि बड़े पॉपुलर ड्रामे हैं।
हम्म। तन्हाइयाँ भी नहीं देखा तुमने?
नहीं जी नहीं,
हाय, तुमने तन्हाइयाँ नहीं देखा?
नहीं देखा, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ।
You have to go back from here, buy the cassettes from Rainbow Center,
ठीक है जी, ठीक है जी। हम case
Rainbow said you promoted
from Rainbow Center,
अब कैसेट पेश कर दे, मैं देखता जा।
piracy.
and you have to watch that play.
Right right राइट जी, प्रॉमिस, चले प्रॉमिस देख लेते हैं ना, वादा नहीं, मैं पॉलिटिकल वादा है नहीं, वादा वादा इज वादा, promise is promise, must to maintain.
हाँ, जिसने तन्हाइयाँ नहीं देखा उसने कुछ नहीं देखा। ये वादा है ना? ये पॉलिटिकल वादा है या पर्सनल वाला वादा है? चलो, that's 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 really nice, and I'm sure you're going to do that. Uh, Marina, but you know, uh, it's so surprising. अभी भी, I think uh, you know that you're a you're a big big star in India. You went to actually record a play there also. Uh, how was that experience?
Oh, great, great. It was, it was fun. It, it, it was a very rushed experience because there were some complications, uh, because of dates and all. But it was a great experience. It, um, n-, um, at least seeing, um, the technical side of it, you know, how things work behind the scene. I think what came on the screen was, you know, it was an av-, average, uh, play. But behind the screen, how things work, or at least let's say how they work in India, and I'm, and I'm just quoting one um, team. That was fantastic, you know, like your specializations of different departments and, and what responsibilities those departments have and how they don't overlap and how they don't, uh, interfere with each other because each one knows their boundaries and their limitations.
Acting की ड्रामे बना रही हो माशाल्लाह, पॉलिटिकल ड्रामों में कोई दिलचस्पी है?
बिल्कुल नहीं. I know nothing about politics.
Hi, that's bad. See, आपने बोला ना कि आपने तन्हाइयाँ नहीं देखा, अब मरीना को कुछ नहीं
Zero. मैं अखबार नहीं पढ़ती. <laughs>
I get the response.
पता।
जवाब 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 मिल गया जी।
This is what you call tit for tat, darling.
Zero, zero. I don't get the newspaper anymore.
Hmm. इसकी क्या खास, इसकी कोई खास वजह?
कोई चार पाँच साल. Um, I think politics से, um, I don't know. I, I, I guess because you're artistic, because you are not, I, I think there's too much. I think we've seen what politics has done to the world, and I don't like it. Rubbish.
अवाम है, पढ़ी लिखी, ओपिनियनेटेड अवाम है, इंटेलिजेंट अवाम है, और ये वो वाली अवाम है कि इनको अगर अपने वश में कर लेना तो बड़ा फायदा है, because through her you can reach crore of people. आप कन्विंस करें इनको, बताएं कि ऐसे बुरे हालात नहीं हैं।
हाँ, इनकी इनकी जो ओपिनियन है कि डेमोक्रेसी जो है ना it's not final, यही इनकी इंटरप्रिटेशन है। इसमें भी बहुत खामियां पाई जाती हैं। I agree with this. लेकिन अभी तक जितने सिस्टम्स जो है ना दुनिया में इंट्रोड्यूस हुए हैं, which is you know mostly accepted, is the best system is democracy अभी राइट now.
Agreed. Agreed. Right now it is. हाँ, हाँ, you're right. I, I agree with that.
इस पे ये जो वीकनेसेस है और इस पर कमी बेशी है, इसको मिलजुल कर सोसाइटी में एक जगह रहते हुए उस पर काबू पाया जा सकता है।
हाँ, हाँ, हाँ.
ये कोई ऐसी चीज़ नहीं कि जिसको दुरुस्त ना किया जा सके या सही डायरेक्शन में ना जाया जाए।
लेकिन politician, <laughs> and I don't mean, and I mean polit- politics all over the world. It's not in the interest of the politics to have uh, a, a politician to have democracy, because the day the awam gets up, then you know, then you're, और वो system नहीं काम करेगा, because the human beings, we are as a genera- uh, as as humans, we're not ready.
और नहीं
भाई बेचारा इतनी अच्छी बातें कर रहा है, वोट दे दो, वादा कर दो, वोट दे दोगी अगले अगले इलेक्शन में।
नहीं, <laughs> I never. <laughs> I can't vote.
Parvez Musharraf पसंद है तुम्हें?
I like him. Yes, I like him.
And
I, I, I can't go deeply into why, because I as a citizen have felt a few things uh, since he's come into power that I like about him. Yeah, I do. Um, and I also come from a military background, so maybe I'm biased, you know, I don't know. But uh, I'm, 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 I'm comfortable.
Kalabagh dam पे Pervez Musharraf has come under much attack and much criticism. Even आप लोगों की पार्टी ने कस्में खाई हैं कि अगर परवेज़ मुशर्रफ ने कालाबाग डैम बनाने की बात की तो हम रेजिस्ट करेंगे। But I don't understand one thing कि जब आप लोग हुकूमत में थे तो आप लोगों ने इनिशिएटिव लिया कालाबाग बनाने का, कंसेंसस क्रिएट करने का, और कालाबाग की बात uh, की गई, और अब जब आप ऑपोजिशन में हैं तो आप उसको रेजिस्ट।
नहीं नहीं, यही की गई थी। नहीं नहीं, ऐसे नहीं है, ऐसे नहीं। This is a wrong perception. किसी ने आपको गलत परसेप्शन दिया है। ये जो काला बाग डैम है ये कोई नई चीज़ नहीं है। ये तो कोई 20 साल पहले I was president of Pakistan People's Party in Punjab, उस वक्त भी काला बाग डैम का मसला था। तब भी हम एमआरडी में भी बैठे थे, अलायंस में विद अदर पॉलिटिकल पार्टीज और हमारी अपनी पार्टीज। हमने ये फैसला लिया था कि जब तक जो है छोटे सूबे उनके साथ कंसेंसस नहीं किया जाता उस वक्त तक जो है हमें काला बाग डैम जो है नहीं बनाना चाहिए और वो कंसेंसस करना चाहिए। हमारा आज भी यही डिसीजन है। हमने कोई नया फैसला तो लिया ही नहीं।
कि इसमें आज हम पहले कुछ कहते थे, आज हम कुछ कहते हैं। This is not the right thing. हम आज भी वही कहते हैं जो हम पहले कहते थे कि छोटे सूबों को इतमाद में लिए बगैर इसकी तामीर नहीं होनी चाहिए।
अच्छा जलील की सुना, how is he doing?
Oh, he's doing very well, very well. He's on a pure vacation right now, which I hate him for because he can sleep as long as he wants to the whole day and I can't.
What kind of relationship do you have with him?
Oh, great one, great one. It's, uh, it's, it's a great friendship.
And you guys, obviously, uh, uh, your marriage was a love marriage based on love.
Yes, yes.
अभी थोड़ी देर पहले बात हो रही थी और uh, Jehangir Badar साहब कह रहे थे कि अरेंज मैरिज होनी चाहिए, ये लव मैरिज के ख़िलाफ़ हैं।
नहीं, मैं ख़िलाफ़ नहीं हूँ,
Yeah, I think दोनों चीज़ें काम
हम्म
मैं तो मैंने तो ज़्यादा अपनी राय दी
करती हैं।
हम्म
कि जो अरेंज मैरिज है इनकी जो है ना कामयाबी उसके इम्कानात ज़्यादा हैं।
आप मोहब्बत के ख़िलाफ़ नहीं है ना?
जी नहीं, मोहब्बत के कौन ख़िलाफ़ हो सकता है?
आप मोहब्बत के ख़िलाफ़
कोई मुजरिम ही मोहब्बत के ख़िलाफ़ हो सकता है।
<laughs> I think both work.
मोहब्बत तो बड़ी पाकीज़ा एक जज्बा है, उसके ख़िलाफ़ कौन हो सकता
<laughs> जज्बा।
है।
है?
आप आपकी ये बातें ऐसी हैं कि आप बोलते रहिए और मैं सुनती रहूँगी।
और जी मैं बोलता रहता हूँ, आप बात करें, मैं आपको जवाब देता रहता हूँ।
हाय देखो, और ऊपर से पक्के सियासतदार, मैंने कहा फिल्म देखने चलेंगे तो कहता है बीवी बच्चों को साथ लेके चलूंगा।
आप इसमें कोई
<laughs> कमर मरीना, तुम्हारे साथ तो ऐसी कोई शर्त नहीं है ना?
नहीं, बच्चे हैं नहीं और बीवी भी नहीं है तो <laughs> नहीं, ऐसे कोई शर्त नहीं है।
तुम तो चलोगी ना मेरे साथ फिल्म देखने? <laughs> I feel women are more gutsy than men. क्यों Jehangir Badar साहब?
जी
<laughs>
औरतें मर्दों से ज़्यादा मजबूत होती हैं, ज़्यादा ताकतवर होती हैं, ज़्यादा डिटर्मिन्ड होती हैं।
हाँ जी, हाँ जी जी इसलिए कि घरों में बैठी रहती है, ज़्यादा डिटरमिन होती है, बाहर लोगों को फेस नहीं करना पड़ता।
आपकी लीडर खातून है।
हमारी लीडर is exclusive leader. वो
आए हाय, ये तो Jehangir Badar साहब।
हाँ, उन्होंने अपनी अपनी ज़िंदगी जो है, अपनी ज़िंदगी उन्होंने बड़ी जो है मेहनत के साथ बनाई।
हम्म
She had lot of crisis, उससे वो she has gone through test and trial, उससे गुजर कर वो लीडर बनी है।
हम्म हम्म
She is different than the other ladies.
Hey John, I've always, I've had to go through many crises myself.
आप भी गुजरे इसमें से, क्राइसिस में से, आप भी भाई इस ड्रामे के क्राइसिस से गुजरे।
बहुत गुजरी हूँ मैं क्राइसिस से। I am sure Marina भी गुजरी है क्राइसिस से।
हाँ, of course, definitely she is a self made lady.
हम सबकी ज़िंदगी में क्राइसिस आता है। Hmm Sorry, I didn't hear the last one.
यहाँ तक पहुँचने के लिए Self made lady है, अपने मेहनत से बनी है खातून जो है, अपनी मेहनत के साथ यहाँ पर पहुँची हैं।
अच्छा
हम कदर करते हैं ऐसे लोगों की, ऐसी कोई बात नहीं कि हम उनकी इज़्ज़त करते हैं इसकी, मरीना की।
चल मरीना, मुबारक हो तुझे, तेरी तो कदर है इस इंडस्ट्री में, मेरी तो वो भी नहीं।
हाँ जी, ये नहीं बात आपकी भी है, आपकी you are also.
हाय देखो,
मैंने आपसे कहा नहीं कि अपनी फील्ड की आप लीडर हैं, एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया आपको, आपको समझ नहीं आई लफ्ज़।
thank you so much. ये फोन फोन बजे जा रहा है, बेसब्रा हो रहा है बेचारा इंतजार कराने की।
चलें बिस्मिल्लाह, सुने सुने, चलें कोई नहीं, आपके काफ़ी वाकफियत है।
हेलो नवाज, कहाँ से बोल रहे हो? जद्दा से कि लंदन से? भाई आज़ादी मुबारक हो, बहुत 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 मुबारक हो। अच्छा जल्दी से बताओ कि आज़ादी का तोहफा क्या भेजूं? Hi Nawaz, don't be cheeky.
कह रहा है खुद गिफ्ट रैप होकर आ जाओ। नवाज, क्या अपने हाथों से अनरैप करना चाहते हो मुझे? हाय, कितने ही उम्रे किए तुमने नवाज, लेकिन तुम्हारी शरारतें कम ना हुई। अच्छा ये बताओ कि इतने साल जद्दा रहे हो, सहरा में, गर्मी में, जनवरी में लंदन में तो बहुत ठंड होती है, कोई इंतज़ाम किया गर्म रहने का? हाँ, कहीं ठंड वंड ना लग जाना जान। चलो मैं ही कोई इंतज़ाम करवाऊंगी तुम्हें गर्म रखने का। चल you have fun. हाँ, कुछ मेहमान आए बैठे हैं, शायद कुछ जल भी रहे हैं। चल बाद में बात करती हूँ, बाय। नवाज जान का फ़ोन था। You know he is moved to London और मूविंग टू लंदन। आपकी नज़र में पाकिस्तानी सियासत के लिए ये अच्छा मुस्बत ओमन है, ये आ, अच्छी बात है आपकी नज़र में?
गुड ओमन है।
हम्म
Yes, it's a good omen.
Will he be meeting your leader there in London?
Yes, इंशाल्लाह।
And so can we think, uh, हम सोच सकते हैं कि कोई नई पॉलिटिकल यूनियंस, कोई नई पॉलिटिकल अलायंसेस शायद?
पॉलिटिकल अलायंसेस तो पॉलिटिक्स में तो अलायंसेस चलते रहते हैं। Pakistan People's Party always try to minimize the polarization. हमने हमेशा कोशिश की है कि हम जो है अपनी जी पोलराइजेशन है दूसरी सियासी पार्टियों के साथ कम करें और मिलजुल कर आगे बढ़ने की कोशिश करें ताकि मुल्क के प्रॉब्लम्स कम हो, अवाम को भी सुख चैन नसीब हो, मुल्क भी तरक्की करे।
अवाम साहिबा, आप अवाम हैं, ये लीडर हैं, मैं भी अवाम ही हूँ।
जी,
मुझे बताओ,
लेकिन लीडर का खिताब मिल चुकी है
मैं भी अवाम हूँ।
मुझे ये बताओ कि तुम तुम्हारी फील्ड की तरफ आते हैं, टेलीविज़न के ड्रामों की तरफ आते हैं।
आपको।
मुझे ऐसा लगता है, और मेरे पास टीवी से वाबस्ता जो लोग आए हैं, मैं उन सब से बात करती हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि टेलीविज़न का स्टैंडर्ड जो वक्त था, जो गोल्डन ईरा था, आज वो बात नहीं नज़र आती मुझको। इसकी क्या वजह है Marina?
Education, basically. I think we have reached rock bottom in education in our country. Uh, it hasn't been given the importance it should have. फिर हमारे फील्ड को किसी ने सीरियसली नहीं लिया। I mean even the people who are in the field, I don't think take it seriously. एक, एक हॉबी के उससे शुरू हुआ था। Um, अब because पैसा नज़र आने लगा है इसमें, it is become and it's not really still a recognized industry in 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 Pakistan. And I think because of that, जैसे इंस्टीट्यूशनलाइज होते हैं uh, other things, you know, you go to the IBA for, you know, ABC, and you go to, you know, some other college for XYZ and LUMS and all these places. We've had no institutes. So जो काम हो रहा है वो सेल्फ टॉट है, and self taught can go a certain way.
But it cannot bring in, bring a professionalism or it cannot bring in the creativity.
हम चाहते ही नहीं कि हमने बेहतर काम करना है।
कुछ नहीं, नहीं, नहीं तो there's no motive. It's not only our field.
हाँ,
Look at everything around. It's all mediocre.
everything around you. हाँ,
Meaning uh, that's why जो दो तीन चीज़ें अच्छी होती हैं, we excel in that, you know, suddenly. Otherwise, it's all mediocre.
and I think it's so sad. In this country, mediocrity actually reigns supreme, you know.
It is because it rules, totally rules. And the sad part about it is that no one is doing anything about it. We're all happy because हम लोग अपने जगह बैठे हुए आराम से बैठे हैं, पैसा आ रहा है।
अभी तुम नापा में भी पढ़ा रही हो।
नहीं पढ़ा रही थी। I was doing a I did a short course there.
हाँ, इन्होंने नापा खोल लिया ना, National Academy for Performing Arts. मुझे बड़ा फ़ोन करके बड़ा इंसिस्ट किया कि बेगम साहिबा प्रिंसिपल बन जाएं, principal बन जाएं आप।
Yeah, it's excellent. You sh-
मैंने कहा मैंने कहा स्टूडेंट्स किताबों को कम देखेंगे, मुझे ज़्यादा देखेंगे।
but you must come. <laughs>
It won't be
आपको
No, but why not?
good.
But why not?
vice Chancellor होना चाहिए,
But हाँ,
<laughs>
आपको वाइस चांसलर होना चाहिए।
मैं तो पूरा मुजस्सिमा अ, क्या कहना चाहिए, मुजस्सिम हकीकत हूँ, जानते हैं सर से पाँव तक creativity ही क्रिएटिविटी हूँ,
है But
यस,
आर्ट ही आर्ट हूँ,
uh, but we need that stimulation for the students,
ये तो बात दुरुस्त है,
है ना?
man. Come on.
that is true.
Hi Marina, but तुमने छोड़ क्यों दिया पढ़ाना वहाँ पर?
Because मुझे खुद अभी पढ़ना है थोड़ा सा, फिर मैं उनको पढ़ाऊंगी।
और तुमने फिल्म भी बनानी है, और तुमने फिल्म भी बनानी है
हाँ जी, एक एक ना एक दिन।
इंशाल्लाह। ये हर डायरेक्टर की ड्रीम होती है। You were in the और ये बड़े सेंसर बोर्ड में बैठे बड़े मज़े से ना डायरेक्टर की ड्रीम्स को चॉप करते थे, छक छक छक।
<laughs>
तो वो आप नहीं सोचते कि उसके पीछे जो डायरेक्टर्स होते हैं उन्होंने कितना कुछ सोचा होता है और कितना कुछ उसके अंदर अपना डाला होता है।
हम पता है, अब इस बात का एहसास है कि क्या पीछे है, लेकिन आगे हम आवाम को भी देख रहे हैं, what to present them also, you know.
आपके ख्याल में Jehangir Bader साहब, क्या इंडियन फिल्मों को इजाज़त देनी चाहिए पाकिस्तान में नुमाइश की?
जी नुमाइश की ये तो फिल्म इंडस्ट्री वाले कह रहे नहीं देनी चाहिए, जब टेलीविज़न पे आ रही है तो वैसे भी दे दे इजाज़त, क्या फ़र्क पड़ता है। अच्छा
तो Marina, he said a very interesting thing that when you have access to all Indian movies on cable and on DVD and everybody's watching it, why can't we actually legalize it and let people watch it in cinemas?
hmm hmm hmm
This way, at least, जो लोग टिकट खरीदेंगे सिनेमा का, तो आपके सिनेमाज की कंडीशन तो बेहतर होगी।
हम्म
As an actor, as a director working in Pakistani industry, are you for or against?
hmm
Uh,
I'm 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 somewhere in between. I feel that j- the way we are as Pakistanis, we will totally and absolutely kill our own industry by bringing Indian cinema. But to keep the cinema culture alive, I, I think it's not a bad idea. But I think we will kill ourselves. You know, we will have to reach that standard. And in Pakistan, that kind of money uh, people are not. Meaning, अभी आज टीवी पे रेडियो पे बता रहे थे कितने करोड़ एक फिल्म के और इतने 55 crores those people are spending on a film.
जान मुझे बताए, मुझे नहीं, मुझे बताए तो नहीं नहीं, I can generate.
So हम तो बेचारे <laughs> you know, मर जाएंगे।
I just have to take two two tours to Dubai, you know.
Okay, okay, done.
I'll bring all the millions and the billions and the trillions.
All right. Okay. Come on, come on, come on. Let's make a deal right now.
लेकिन मुझे बताएं तो सही, मेरे सामने कोई फिजिबिलिटी रखें तो मैं जाके शेख साहब को बोलूँ ना, उनको फिजिबिलिटी दिखाओ, पैसे लेकर आओ मुल्क के अंदर।
चले जी. Separate, separate, separate meeting.
बिजनेस ज़रूरी होता है ना, बिजनेस लाना।
बिल्कुल।
आप लेकर आए बिजनेस?
नहीं जी, मैं मैं बिजनेस में जी
पेट्रोल बहुत महंगा हो गया। पेट्रोल बहुत महंगा हो गया।
हाँ, पेट्रोल काफ़ी महंगा हो गया, उस पर कीमत तो आधी है, आधा तो टैक्सी है ना।
आप मिनिस्टर ऑफ पेट्रोलियम रह चुके हैं। शिकायत लगा रही हूँ मैं, हम गरीब लोग क्या करें?
यही शिकायत है मेरी भी, यही शिकायत है कि आधा तो टैक्स है आधी। तो this is in brief what I am telling you, क्योंकि आपके पास बहुत कुछ और चीज़ें हैं, मैं ज़्यादा टाइम इसलिए नहीं
नहीं नहीं प्लीज़, सारा वक्त आपके लिए ही है।
नहीं बेशक आप जी नहीं चलें।
मैं कंजूसी कभी नहीं करती, वक्त के मामले में तो बिल्कुल नहीं करती कंजूसी। He is very close to Benazir, my Pinky of course. What do you think of Benazir Bhutto
What do I think? I think she had, uh, well, again, uh, for the little bit I know, I think she had great potential.
as a politician? As हाँ hmm.
I, th- I think she took it nowhere.
ये
अच्छा मुझे बताओ कि do you think Benazir Bhutto will become a prime minister, the prime minister for the third time?
ये तो अल्लाह ताला ही बता सकता है, लेकिन चांसेस हैं उनके थर्ड टाइम बनने के।
Hmm hmm hmm
She is a perfect leader और लोग उनको मानते हैं, दुनिया उनको एक्नॉलेज करती है।
hmm hmm hmm
इसके अलावा लीडर की तमाम डेफिनेशंस में वो फिट आती हैं, मुल्क को उनको ज़रूरत है, तो मेरे ख्याल में दोबारा बन सकती है।
hmm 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 आ, फ़ोन को भी अभी बजना था।
जी
You know I have to answer. Hello Pinky, कहाँ हो तुम? न्यूयॉर्क में? आसिफ कैसा है? अभी मुलाकात नहीं हुई? अच्छा बताओ क्यों फ़ोन किया? कराची का मौसम पूछना है। हाय बस ठीक है पिंकी, बाहर आने वाली है, तुम्हारे इंतज़ार का बेसब्री से इंतज़ार है। क्या कहा? अभी ग्रीन सिग्नल नहीं मिला? कब मिलेगा ये सिग्नल पता नहीं। अभी अभी तुम्हारे भाई से मुलाकात हुई। हुई क्या हो रही है? है मैं रूहें नहीं बुलवा रही, मैं तुम्हारे मुंह भोले भाई की बात कर रही हूँ, नवाज शरीफ की। लंदन में है। हाँ हाँ बिल्कुल ठीक ठाक है, he'll be contacting you soon. कह रहा था मैं उसको तेल भिजवाऊं। मछली तल, तलने वाला नहीं पिंकी, मालिश वाला भी नहीं, सर में लगाने वाला, वो जिससे बाल घने हो जाते हैं। हाँ अच्छा पिंकी मैं बताऊं, बूझो मेरे यहाँ कौन आया हुआ है? Jehangir Badar. तुम्हारे बगैर तो बेचारे Jehangir Badar काफी दर बदर लग रहे हैं। सलाम कह रही हैं आपको। हाँ वो भी। अच्छा पिंकी, फिर किसी अच्छे मौसम में मिलेंगे। I have to attend to my guests. Talk to you later. Bye जान। But she is such a fabulous person. I'm so fond of her. Really I am. Marina, तुम्हें लोग उन किरदारों के थ्रू जानते हैं जो तुमने टेलीविज़न पर अदा किए, फिर तुमने अपना एक कुकिंग शो भी किया। पहले बताओ कुछ खाना पकाना सीखा भी कि नहीं? सीख लिया? कब बुला रही मुझे खाने के लिए?
Anytime.
हाँ, you must call me over.
Absolutely.
अगर आप शहर में हुए तो आप भी साथ चलिएगा, बहुत अच्छा खाना बनाती हैं मरीना।
ठीक है जी, चलें।
और मैं भी बहुत अच्छा बनाती हूँ।
चलें।
बाद में बात करते हैं इस पर भी अभी।
ठीक है।
तो uh, हम बात कर रहे थे मरीना खानों की uh, तुम्हारे किरदारों की। लोग तुम्हें जानते हैं। You know it's the screen persona it's this you know how you appeared on screen. मैं चाहती हूँ कि लोग मरीना को जाने। Marina the Marina within you with all her triumphs, with all her uh, joys, with all her sorrows, with all her vulnerabilities and everything. Tell me about Marina. Marina कैसी इंसान है?
Exactly as I am right now. Uh, oh yes, uh, not very happy.
Marina खुश है ज़िंदगी से? Hmm.
Not very happy. I think um, um, 40 is not a good age.
Hmm.
<laughs> People say, I don't know about you, but people say life begins at 40 um, for uh, women, and I think uh, it's a lie uh, because I lost my eyesight.
Hmm. Hmm. Oh oh.
So I'm, I've not been very happy that way.
Hmm.
Um, I feel that I, you know, I want to go back to 35. I think that was, uh, but health-wise only.
Hmm. I want to go back to 16, darling.
I, hi. No, I say, no, I think 16 I was too naive.
That was the best.
I, I liked myself in my 30s. I thought it was, it was a good discovering period. I thought there was, I know, I was such, I was an idiot.
Hi, John, you took your you took you took long. Oh my God! I had lived half my life, but I still yeah, अभी भी रह
You and, you and a lot of other women I know. <laughs>
<laughs>
Very adventurous, I must say.
हाँ, you can take names, darling.
Yeah, no.
यहाँ पे मेरे ड्राइंग रूम में जो भी नाम लिया जाता है ना, वो बस हम तीनों और देखने वालों के बीच में रहता है।
अच्छा. Uh,
<laughs> But Jehangir Badar, it was lovely having you.
ji. सम
ये देखो कि तुम्हारे साथ आंख मटरकों में मेरा कड़ा भी टूट गया।
चलें ठीक है।
नया लूंगी कड़ा, बनवा के देना पड़ेगा, स्पेशल वाला।
अच्छा।
हाँ, और गोल्ड में हो तो और बेहतर होगा। हाँ।
<laughs>
Jehangir Badar had brought his uh, books. It says how to be a leader.
okay.
Marina, ये किताब ज़रूर पढ़ना और अब गायब नहीं रहना, मुझसे मिलते आने, आ, आते रहना है तुमने, और खाने बना बना के खिलाने, कुछ मुझे भी तो फ़ायदा हो, इतने सालों कुकिंग शो किया।
So, will do. सही बात है.
हाँ, I know जान।
हाँ, you need to put on a bit of weight. A lovely figure, वैसे.
Hi, thanks.
Envy it. <laughs>
I thoroughly enjoyed having Jehangir Badar and Marina Khan with me uh, this evening in my drawing room, और मुझे यकीन है कि आप लोगों को भी uh, इन दोनों से ये मुलाकात बहुत पसंद आई होगी। uh, मैं uh, आपसे इजाज़त लेना चाहूँगी। मरीना को तो अभी साहिरा के पास जाना है ड्रामे की शूटिंग कराने, uh, लेकिन जहांगीर को मैं भी जाने नहीं दूँगी। इनसे uh, वैसे भी इनकी रात की फ़्लाइट है और इनसे इस कड़े के बारे में नेगोशिएट करना बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। If you get a chance, do get this book by Jehangir Badar. I am sure कि वो तमाम लोग जिनको पॉलिटिक्स में uh, कोई भी इंटरेस्ट है वो जहांगीर बदर की ज़िंदगी में ज़रूर uh, से बहुत इंस्पायर्ड होंगे, क्योंकि he lived a very full political life. Thank you once again. मुझे इजाज़त दीजिए अगले हफ्ते तक के लिए। uh, फिर दो बहुत अच्छी शख्सियात के साथ आपकी खिदमत में ख़ुद को भी पेश करूँगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, नवाजिश।